गुण मार्निक वाला फ्यूँ पिछले वीडियो में हम लोग लेंस के बारे में पढ़ेते लेंस दो परकार का होता है उट्टर लेंस और अवतर लेंस आज हम लोग लेंस के द्वारा प्रतिविंब का पनना पढ़ेंगे लेंस द्वारा प्रतिविंब का बनना इसको पढ़ने से पहले लेंस में दो क्रिया होती है उसको जानेंगे अविसारी तथा अपसारी क्रिया है अपसारी क्रिया है इसको पहले हम दो दाल लेंगे जब लेंस में परGrand कीरण आप्तित होती है तो लेंस जो है अपरतल के बार豁श उसको एक बिन्दु पर या तो इकठा करता है या उसको जो है फैलाता है यह जो है लेंस की अभिसालिक तिरिया कहलाएगी जब की जब परकास की किरण किसी लेंस पर आपतित होता है और वह लेंस उस परकास के किरणों को अपवर्तन के बाद एक बिन्दु पर इकठा नो करके उसको फैलाता है तो यह किरिया अब सारी किरिया कहलाएगी तो अभिसारी किरिया क्या होगी जब परकास की किरण किसी लेंस पर आपतित होता है तो अपवर्तन के बाद यदि किसी एक बिन्दु पर केंडरित हो जाए तो यह किरिया अभिसारी किरिया कहलाती है उत्तर लेंस जो होता है उत्तर लेंस वह अभिसारी किरिया को व्यक्त करता है इसलिए उत्तर लेंस को अभिसारी लेंस भी कहते हैं अविसारी लेंज यानि उत्तर लेंज जो है अविसारी लेंज है क्योंकि अपवर्तन के बाद यह प्रकास के क्रिडों को एक विर्डू पर इकठा करता है अब बात आती है अपसारी क्रिया क्या होगी तो जब परकास के क्रिया किसी लेंज पर आतित होता है तो अपवर्तन के बाद यदि वह लेंज परकास के क्रिडों को बिखेर दे फैला दे यह क्रिया अपसारी क्रिया तहलाता है आउतर लेंज जो होता है आउतर लेंज अपवर्तन के बाद परकास के पिरोडों को बिखेर देता है फैला देता है इसलिए आउतर लेंज कौन काते है अपसारी लेंज इसको फिगर के दोबारा कैसे परदर्शित करेंगे ति ये आपका है उत्तर लेंस यह इसका मुक्यक्ष है परकास की खिरण इस पर आती है मुक्यक्ष के समांतर इसका अपॉर्टर होगा अपॉर्टर होने के बार परकास की खिरणे एक बिर्द पर एक अठा हो जाती है इसको हम कहते है यह जो खिरिया है यह अभिसारी खिरिया जबकि अगर अव्थर लेंस लेते हैं पर्कास की खिरण मुख्यप्च के समांतर आती है पर्कास की खिरण है जो मुख्यप्च के समांतर आ रहे हैं जब इसका अप्वर्तन होगा तो यह लेंज परकास के किर्णों को विखेर देता है तो इस क्रिया को कहते हैं हम अप्रसारी क्रिया यानि उत्तर लेंज जो है अभिशारी की तरह कारित अपता है इसलिए उत्तर लेंज को अभिशारी लेंज भी कहते हैं और यह परकास के क्रिणों को अप्वर्तन के बाद एक बिंदु पर इकठा करता है जबकि अव्तर लेंज जो है वह अप्वसारी लेंज होता है क्योंकि अप्वर्तन के बाद यह प्रकास के क्रिणों को विखेर देता है इस क्रिया को अप्वसारी क्रिया करते हैं और अव्तर लेंज जो है अप्वसारी लेंज होता है इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लेंज द्वारा प्रतिवीम का बनना, इसके लिए तीन नियम है, वो नियम प्रतिवीम को बनाने के लिए उतरदाई होता है, सबसे पहला जो नियम है, फ्लेंज के द्वारा प्रतिवीम का इसे बनेगा, इसमें पहला जो नियम है, वो बतलाता है, कि अगर परकास की पिरण मुख्य अक्ष के समानतर आती है, मुख्य अक्ष के समानतर आने वाली परकास की किरण आने वाली परकास की किरण आने वाली परकास की किरण, अप्वर्तन के बाद, के बाद, मुख्य पूकस से जाकी है, मुख्य पूकस से जाती है, यह बाला जियम हो गया, दूसरा जिमियम है, यह मतलाता है, कि परकासिक केंदर से परकास की किरण, सीधे निकल जाती है, सीधे शली जाती है, यह दूसरा जिमियम हो गया, तीसरा जिमियम है, यह दीतिया होगा, दीतिया, उसके बाद से, मुख्य पूकस से जाने वाली परकास की किरण, प्रथम लिख लेते हैं, प्रथम मुख्य पूकस से जाने वाली परकास की किरण, पर अपवर्तन के बाद, अपवर्तन के बाद, जूक्य अक्ष के समांतर हो जाती, यह लेंस द्वारा प्रतिविम के बंदने का तीन नियम है, पहला नियम क्या है, मुख्य अप्च के समांतर, आने वाली परकास की किरण, अपवर्तन के बाद, दीतिया, मुख्य पूकस से जाती है, प्रकासिक केंदर से, जाने वाली परकास की किरण, शीधे चली जाती है, प्रथम के फोकस से जाने वाली परकास की किरण, अपवर्तन के बाद, मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है, इसको जो है हम लोग डाइग्राम से समझेंगे कि डाइग्राम से कैसे होगा ध्यान से इसको देखेंगे पहला नियम हमारा है मुख्यत्स के समांतर जानने वाली पर खास किरा जैसे हम उत्तर लेंज बनाएंगे और उत्तर लेंज पर पहला जो है नियम है यह परतासी के इंदर हो गया यह आपका यकवन हो गया जिसको हम प्रत्तम मुख्य फोकस काते हैं इधर यह पुट्य होगा जिसको हम दीतीय मुख्य फोकस काते हैं उसके बाद तू यह कौन यानि इसके दुबूने के बराबर हो गया और इधर तू एप तू यह हो गया अब देखिए अगर मुख्यक्स के समांतर प्रकास कि पिराने जा रही है तो जब इसका पूर्टर भूगा तो यह परकास कि पिरान दीतीय मुख्यक्स के फोकस से होकर जाएं तू यह पाला नियां था दूसरा नियां है कि परकासिक केरे से जो परकास कि पिरान जाती है वह सीधे निकल जाती है यानि ये भी एक बस्त हुए गया ये और ये बस्त है तो अगर परकासित के अंदर से ये जा रहा है तो बीना विजलित हुए ये सीधे चला जाएगा ये चली गई ये दूसरा हो गया और तीसरा ये है कि यदि यप से जा रहा है यानि पर्था मुख्य पोकस से जा रहा है तो अप वर्थन के बाद यह मुख्यक्ष के सरांतर हो जाएगा यानि यह तीनों किरणों का कटान मुख्य है तो एवी का प्रतिविम्ब होगा यहां पर बनेगा एडएज बीड है ये जो है एवी का प्रतिविम्ब है तीनों रेखा इसमें परदर्शित है कोई यरूरी नहीं है कि तीनों रेखा को दिखलाएंगे किन्नी भी दो रेखाओं से हम दिखला देंगे वो दोनों रेखाएं अपवर्थन के बाद जहां कट करेंगी वो हवस्त का प्रतिविम्ब होगा इपर और देखें पर्थम नियम मुख्यक्स के समानतर जाएगी अपवर्थन के बाद मुख्य फोकस से जाएगी दूसरा नियम परकासिक के अदर से बीना विजलित हुए चली जाएगी तिसरा नियम यदि यव्थ से जाए और मुख्यक्स से जाएगा तो अपवर्थन के बाद मुख्यक्स के समानतर हो जाएगी इसी नियम से लेंज के दौरा प्रतिविम्ब बनता है अब हम लोग जो है लेंस्टु की दो परकार उत्तर लेंस के द्वारा प्रतिविंग का बनना पढ़ेंगे उसमें सबसे पहला होगा जब वस्तु अनन्द पर होगा तो उसके लिए हम डाइग्राम पहले बनाएंगे उत्तर लेंस बनाएंगे और इसका मुख्या सखीचेंगे यह भी एक बस्तु है जो अनन्द पर है यह इसका प्रत्थम मुख्य फोकस है और यह जो है दितीय मुख्य फोकस है प्रत्थम मुख्य फोकस है तो इससे जाने वाली प्रकास की किरण जो है अप और तर के बाद मुख्यक्ष की समंतर हो जाती है फिर एक प्रकास की किरण प्रकासित केंद्र से जब जाता है तो वह सीधे निकल जाता है यानि इन दोनों का जो कठान विल्द है वह यह है यानि अब इससे अस्पश्ट होता है इस फीघर से अब बताएंगे कि जब अनन्त पर होगा कहां पर होगा अनन्त पर होगा तो उत्तर लेंस के द्वारा उसका प्रतिभिम वास्तिविक होगा उल्टा होगा वस्तु से छोटा होगा क्या होगा जब वस्तु अनन्त पर होगा उसका प्रतिभिम उत्तले लेंज के द्वारा दीती ये मुख्य फोकस पर बनेगा वास्तिविक होगा, उल्टा होगा और बस्तु से छोटा होगा ये पहला कंडिशन था उत्तले लेंज के द्वारा प्रतिविम के बनने था जिसमें बस्तु कहां था? अनन्त पर अब दूसरा कंडिशन ये है कि बस्त हमारा होगा अनत और टूयव के बीच यानि दूसरा कंडिशन क्या है जब बस्त अनत तर्था तूयव के बीच में हो तूयव वन के टैटूयव के बीच हो कहीं कहीं तूयव वन दिदिया होगा जब बस्त अनत तथा तूयव के बीच में होगा अब इसका हम टाइग्राम बनाएंगे ये हमारा हो गया उत्तर लेंज इसका हम मुख्य फोकस किस देंगे सरी मुख्य अब ये जो है यफवन है और ये एप्टू है और ये टूयव है इधर जो है इसका प्रतिविन कैसे बनेगा तो एवी से प्रकास किती रड़ जाएगी जो तो मुख्य अक्ष के समांतर होगी जब प्रकास किती रड़ मुख्य अक्ष के समांतर होती है अब वर्तन के बाद मुख्य फोकस से जाती है ये चली गई दूसरा जो है प्रकास किती रड़ हम लेके जाएंगे यपवन से तो जब यपवन से प्रकास किती रड़ जाएगी तो अपवर्तन होगा तो ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी यानि अपवर्तन के बाद जो दो अब इसको आप बताएंगे कैसे जब वस्त अनन्त तथा टूयब के बीच में होगा तो उसका प्रतिविम यपटू तथा टूयब के बीच बनेगा वस्त विक होगा उल्टा होगा बस्त उसे छोटा क्या होगा जब वस्त अनन्त तथा टूयब के बीच होगा उसका प्रतिविम यपटू तथा टूयब के बीच बनेगा वस्त विक होगा उल्टा होगा और वस्त उसे छोटा होगा यह दूसरा कन्दीशन था उत्तले लेंस द्वारा प्रतिविम के बनने का अब जो है अम लोग तीसरा कन्दीशन पढ़ेंगे इसको बना आदेंगे तिसरा कंडिशन क्या है कि जब वस्तु आज़ें तिसरा कंडिशन आज़ें जब वस्तु आज़ें तुयब पर हो तुयब पर हो जब वस्तु आज़ें पर होगा तो इसको कैसे बनाएंगे फिर से हम उत्तर लेंस बना लेंगे इसका मुख्याक्षत पीचेंगे यप है तुयब है यप्टू है और ये आपका तुयब है अब यहां पर बस्तु है तुयब पर एपी एक बस्तु है इससे परकास की पिरण पहले मुख्याक्ष के समांतर ले जाएंगे अब वर्चन होगा यप्टू से जाएगा दूसरी परकास की पिरण यप्टू से लेके जाएंगे अब वर्चन होगा मुख्याक्ष के समांतर हो जाएगी अब जो है ये एडैस बी डैस एबी का प्रतिविम है इससे हम क्या पता चला जब बस्तु तुयब पर होगा तो उसका प्रतिविम तुयब पर बनेगा उल्टा होगा वास्तिविक होगा बस्तु के बराबर होगा जब बस्त तुयब पर होगा उसका प्रतिविम वास्तिविक उल्टा बस्तु के बराबर तुयब पर ही बनेगा ये था उस्तल लेंस द्वरा प्रतिविम का बनना जिसमें तीसरा कंडिशन था अब चौथा कंडिशन बस्त टूयफ और यफवर के बीच में होगा इसको मिटा दिया जाएगा अगला जो कंडिशन है वह है चौथा कंडिशन जब वस्त टूयफ तथा यफ के बीच हो उसको मिठाते है फिर से उत्तर लिंशिक बनाना है यह इसका मुख्य अच्छ है यह टूयफ है और यह यफ वन है यहां पर कोई वस्तु है अबी अबी के से मुख्यक्स के समानतर एक परकास की पिरण जाएगी और पूर्तन के बाद यफ से जाएगी दूसरी परकास की किरण जो है यह टूयफ है दूसरी परकास की किरण इसको परकासी के अंदर से लेके जाएगे और दूनों जो है यहां पर एक दूसरी को कट करेंगे इसको जो है मुख्यक्स से मिला देंगे यह A-डैस और यह हो गया B-डैस यानि A-B का प्रतिविम A-डैस B-डैस है अब देखिए कैसा बना है जब वस्त तू यफ हो यफवन के बीच में होगा तो उसका प्रतिविम तू यफ हो अनन्त के बीच में बनेगा वास्टविक होगा उल्टा होगा और वस्त उसे बड़ा होगा यफ किसके लिए है जब वस्त तू यफवन यफ जाहे यफवन के बीच में हो तब इसके बाद से यख one और यख और यख two जब लेंज से पतला होगा एक बार आपको clear हो जाएंगे यख one, यख two जो है तो यख जो है यह सेम है इसको हम यख लिख सकते हैं अगर लेंज से पतला होगा तो दोनों मुख्य पोपस आपस में क्या होंगे बराबर होंगे यह था जब बस्तु यप और यप के मिश में हो तिसरा कंडिशन पच्छन चौथा था यह अब जो है कि पाच्छवा कंडिशन पढ़ेंगे अब लोग कि पाच्छवा क्या है कि जब बस्तु अब कि यप पर हो यप चाहे या भुवन पर हो एक ही है यप और यप यवन पतले लेंज़ के लिए दोनों यह कई होता है यह फ़न यह वापस में क्या होते हैं बराबर होते हैं जाभ पर हो तब उसका प्रतिविम कहां बनेगा इसके लिए देखिए फिर से हम क्या करेंगे उत्तर लेंस बनाएंगे क्योंकि हम उत्तर लेंस के द्वारा प्रतिवीन का बनना पढ़ रहे हैं और इसमें जो है मुखेल सिखेंगे बस्त कहां पर है यफ पर है या यफ वन पर है तो इसे पर कास की तिरण जाएगी अपवर्तन होगा तो ये फिर से यप से जाएगी ठीक है दूसरा तो है ये भी ये बस्त है सी से जाएगी अपवर्तन होगा बिना बिचलित हुए निकल जाएगी अब ये देखने से अस्पश्ट हो रहा है कि दोनों पर कास की खिरण कहीं अनंत पर जाता देख दूसरे से मिलेगी यानि जब वस्त यप पर होगा उसका प्रतिविम्ब अनंत पर बनेगा वस्त विक होगा उल्टा होगा बस्त उसे बड़ा होगा जब बस्त यप पर होगा तब उसका प्रतिविम्ब अनंत पर बनेगा वस्त विक होगा उल्टा होगा बस्त उसे बड़ा होगा इसके बाद से चट्वा जो कंडिशन है वह परेंगे जब बस्त यह पत्त था प्रकाशिक केंड के बीछ हो प्रकाशिक केंड के बीछ हो जब बस्त यह पत्ता प्रकाशिक केंड के बीछ हो इसको बिटायर आएगा और देखिए उस्तलिस बनाएंगे अब बस्त कहां है यप और सी यानि प्रकाशिक के अंदर के बीछ में है यहां पर बस्त था यह भी प्रकाश की किरण पहले एसे जाएगी अब फिर यप से जाएगी दूसरा जो है अब इसको जो है इसको मिताते हैं हम लोग और इसको जो है पीछे बढ़ाया जाए अगर इधर से बनाते हैं और इसको भी पीछे बढ़ाया जाएगे तो यहां पर दोरों एक दूसरे को कट करेंगी तो यह जो है ए बी का प्रतिविम ए डैस बी डैस है जो जिधर बस्त है उधर जी बना है इसमें हम बता सकते हैं कि जब बस्त यप तथा प्रकासित केंदर जिसको सी से निखते हैं सी के बीछ होगा तो उसका प्रतिविम बस्त की ओर बनेगा वास्त अभासी बनेगा सीधा बनेगा और बस्त उसे बड़ा बनेगा यह था उत्तर लेंस के द्वारा प्रतिविम का बनना अब हम लूप पहेंगे अउत्तर लेंस द्वारा प्रतिविम का बनना इस द्वारा प्रतिविम्ब केवल एक इस्तती में बनता है अवतल लेंज द्वारा प्रतिविम्ब का बढ़ना इसमें एक इस्तती है वस जब वस्त प्रकासिक के अंदर और अनन्त के बीचो तो मौतल लेंज बना देंगे यह वस्त है अब इससे ए भी एक वस्त है इससे प्रकास की किरण हुख्यक्स के सब अंतर जाएगी जब मुख्यक्स के समांतर जाती है तो यह जो है ऐसे जाएगी उसके बाद सी से जब जाएगी तो सीधे निकल जाएगी इसको थोड़ा साव सीधे निकल जाएगी जिसका प्रतिविम एडेस और बेडेस बना है जो अभासी है सीधा है बस्तु से छोटा है जिधर बस्तु है उधर ही बना है तो आज हम लोग लेंस द्वारा प्रतिविम का बनना पड़े है उत्तर लेंस में छे इस्ति है पहला इस्ति क्या है जब बस्तु अनन्त पर है तो जब बस्तु ये बस्तु की इस्तिती है इसको हम एक चार्ट के माधियम से पढ़ सकते है प्रतिविम इसको चार्ट हम बना सकते हैं देखे कैसे इसको पहलेंगे बहुत ही असान है बस्तु प्रतिवीद और प्रकिर्टि नहीं कैसा बनेगा पहली इस्तिती जब अलंद पर रहेगा तो यह पर बनेगा वास्तिवीद और ठोटा वास्तिवीद जब होगा तो प्रतिवी निश्चित तवर पर उल्टा होगा दूसरा जो था तू यव्द तथा अनन्त के बीच चाहे अनन्त तथा तू यव्द के बीच इज़र जाते हैं अनन्त तथा तू यव्द के बीच बना किस के बीच था यव्द था तू यव्द के बीच ये था यही कंडिशन था वास्तिविकर छोटा तीसरा कंडिशन जो था तीसरा कंडिशन था जब टू यहपर हो प्रतिवीव भी टू यहपर वास्तिविक बराबर वास्तिविक बराबर चौथा कंडिशन क्या था टू यहपर यहप के बीच तो यहपर अनन्त के बीच बना था ये वास्तिविक बड़ा था वास्तिविक बड़ा पाचवार कंडिशन जब यवख पर था तो अनर्थ पर बना था वास्तिविक बड़ा वास्तिविक और बड़ा यही श्तिफिती छठवा जो कंडिशन था यवख और सी के बिच था तो ये बना था यप और सी वाला जो बना था ये बस्तु की ओर बना था बस्तु की ओर और ये था अभासी अभासी और बरा ये उत्तर लेंज के दौरा